Good evening friends, myself Manish Dhingra और nifty की आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट कि जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे कि उनको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और जो लोग इस चैनल पर पुराने हैं उन्हें अगर वीडियो पसंद आती है तो वो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और जो लोग नए हैं उन्हें भी अगर वीडियो पसंद आती है तो वो लोग भी इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस एनालिसिस का बेनिफिट मिल सके। तो friends, first of all thank you very much. कल की वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया आप लोगों ने और वो नंबर वन पे रैंक भी हुई। और मैंने कल ट्विटर पे भी डाला था कि मोस्टली लोग ट्विटर से ही लिंक पे क्लिक करके वीडियो को वॉच कर रहे थे। तो thank you very much friends. और जो लोग नए सब्सक्राइबर्स हैं उनका थैंक यू अगेन. और आगे बढ़ते हैं बिना कोई समय गंवाए हुए, जिससे कि हम लोग जो भी बात करें वो पॉइंट टू पॉइंट हो। तो सबसे पहले हमेशा की तरह हम स्टार्ट करेंगे कि हमने कल क्या एनालिसिस करी थी, उसका क्या रिज़ल्ट हुआ और आगे क्या पॉसिबिलिटी है और कल किन किन लेवल्स का ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट कि हमने एक एनालिसिस करी थी, हमारा व्यू था कि nifty अगर गैप डाउन खुलता है, बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है, तो nifty हमारा जो लेवल है सत्रह दो सौ पचास उसके आसपास के लेवल को टेस्ट कर सकता है। बड़ा गैप अप खुलता है तो हमें सत्रह सात सौ सत्तर के आसपास के लेवल पे शॉर्ट करना है, पुट उठानी है। और अगर फ्लैट खुलता है, फ्लैट में क्या होता है कि बीस पच्चीस पॉइंट का मूव होता है इन अ नॉर्मल डेज। जब हाई वॉलेटिलिटी होती है तो चालीस से पचास पॉइंट प्लस या minus is a flat opening, जो कि विद इन अ मिनट गायब हो जाती है। आपको पता भी नहीं लगेगा कि मार्केट एकदम से पचास पॉइंट गैप अप खुली और फ्लैट फ्लैट हो गई, ज़ीरो पे आ गई, माइनस पचास खुली प्लस में आ गई। तो this is called a flat opening. तो आज मार्केट ने कुछ इसी तरीके का मूव दिया, गैप डाउन ओपनिंग हुई, फ्लैट टू नेगेटिव ओपनिंग थी, लेकिन जो फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल थी उसने प्रीवियस डे का लो ब्रेक कर दिया। और हमारा व्यू था कि प्रीवियस डे लो ब्रेक होगा तो हम लोग शॉर्ट करेंगे। इसीलिए ये आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। बहुत लोग ऐसी एक पाँच मिनट की कैंडल क्लोज होने पे शॉर्ट करते हैं और आप देखिए कि उन लोगों के आज स्टॉप लॉस उड़े होंगे। इसलिए मैं आपको एक लर्निंग भी दे रहा हूँ इसके अंदर कि जब भी इस तरीके का फ्लैट ओपनिंग होता है और मार्केट किसी डायरेक्शन में जाने की कोशिश करती है, और अगर वो डायरेक्शन बहुत समय से चल रही है, मींस लास्ट के दो दिन से हमें बहुत बड़ा फॉल मिल गया, हमने अब आज प्रीवियस डे लो भी ब्रेक कर दिया और हम नीचे चल पड़े, तो हमें पुट नहीं उठानी है, तब तक नहीं उठानी है जब तक हमें उसका कंफर्मेशन नहीं मिल जाता। इसलिए कल मैंने बोला था कि अगर इस तरीके का कोई भी ओपनिंग होता है तो आप 15 मिनट आधा घंटा मार्केट को वॉच करें। रीज़न केवल इतना था। और आप देखिए मार्केट ने वहाँ से नाइस रिकवरी दी और रिकवरी देके मार्केट फिर से नीचे की तरफ आई। हमारा व्यू था कि nifty जब भी हमें 17,770 के आसपास मिलेगा हम वहाँ पर पुट उठाएंगे। nifty वहाँ पर गई ही नहीं, 17,650 के आसपास के लेवल से फिर से नीचे की तरफ मूव हुआ। मतलब ये कि हमें ना ऊपर का ट्रेड मिला ना हमें नीचे का कोई ट्रेड मिला। इसीलिए कम्युनिटी टैब में ना मैंने आज कुछ अपडेट किया, ना ही कोई ना ही कोई अपडेट ट्विटर पे और अपने टेलीग्राम चैनल पे दिया। रीज़न केवल इतना था कि मार्केट हमारे हिसाब से आज मूव नहीं कर रही थी। और क्यों नहीं कर रही थी उसका रीज़न भी मैंने बताया था कि आज एक ट्रेंड रिवर्सल डे है as per the time price analysis. ज़्यादा से ज़्यादा ट्यूसडे को बॉटम बन सकता है, ये एक व्यू था। इसीलिए शॉर्ट केवल इंट्राडे ही हम कर सकते थे, हम कैरी नहीं कर सकते थे। और लॉन्ग का तो जब तक सिग्नल नहीं मिलेगा तो लॉन्ग हम कैसे करें, सिंपल। तो now what next, अब क्या लग रहा है, this is a second point. तो अब फ्रेंड्स आज ये एक डोजी कैंडल बनी है। मैंने बस टेलीग्राम पे इतना लिख दिया था कि डोजी कैंडल्स इज एक्सपेक्टेड और अराउंड वहीं कहीं ऊपर नीचे होके बीच में जाके क्लोज हुआ है। This is called a doji. और ये जो डोजी कैंडल बना है, अब इस डोजी कैंडल के हाई या लो के नीचे नेक्स्ट मूव इज इम्पॉर्टेंट. अब उसमें भी ये नहीं है कि मार्केट जो है डोजी कैंडल के हाई के ऊपर निकल गई तो आप एकदम से लॉन्ग कर देंगे, नहीं। हमने एक लेवल दिया हुआ है that is the 17,770। बाजार जब उसके ऊपर निकल जाएगा, सस्टेन करेगा, तभी ही ट्रेंड रिवर्सल हम मानेंगे। और बाजार अगर इस रेंज के अंदर ड्यू टू budget घूमता है तो हमें ट्रेड नहीं करना है। मैंने छोटे ट्रेडर्स के लिए तो मेरा एक एडवाइस है, अब आप budget तक भूल जाइए मार्केट को कि कोई मार्केट है, केवल एनालिसिस देखिए, केवल मार्केट को वॉच करिए और मार्केट क्या करती है वो देखिए, क्योंकि कोई भी डायरेक्शनल मूव जो स्टार्ट होगा budget डे या budget डे के बाद ही होने वाला है। अगर मार्केट हमारे इस फॉलिंग ट्रेंड लाइन को, जो कि ऊपर से नीचे आ रही है, जहाँ पे मैं यहाँ पे मैं क्लिक भी करके दिखा देता हूँ। तो जब इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकल जाएगी तब हम लॉन्ग साइड की पोजीशन बनाएंगे। एक बाउंस 17,770 तक या 17,800 तक हमें आराम से अभी भी मिल सकता है। वो बाउंस हम इंट्राडे में शॉर्ट कर सकते हैं। तो कल के लिए क्या लेवल्स होंगे वो अब हम पहले देख लेते हैं। तो इसके लिए हम ओवरली चार्ट पे चलते हैं फ्रेंड्स। ओवरली चार्ट पे आप देख सकते हो कि ये एक रेंज के अंदर जिग जैग पैटर्न बना है ओवरली चार्ट के अकॉर्डिंग, जिसके अंदर एक ब्रेकडाउन दिया गया और मार्केट उसके बाद साइडवेज हो गई। तो this is a sideways market जो आज हमें देखने को मिली। अब मार्केट अगर 17,400 के नीचे भी जाती है तो हमारे पास केवल 100-150 पॉइंट का ही मूव बचा है, और वो भी मार्केट को अगर जाना होगा ना तो market with a blink of an eye चली जाएगी, हमें मौका नहीं देगी। तो हमें करना क्या है, हमें केवल अब चुपचाप से वेट करना है। कल के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल्स हैं, अगर कोई लोग ट्रेड करना भी चाहते हैं तो मैं पहले यही रिक्वेस्ट करूंगा कि डू नॉट ट्रेड. लेकिन फिर भी अगर बाज़ार आपको 17,800 के आसपास मिलता है, यानी ये एक रेंज आती है 17,770 से 17,840-50 के आसपास तक का, आप देखिएगा कि अगर वहाँ से कैंडल रिजेक्ट हो रही है तो हमें वहाँ पे ऊपर का स्टॉप लॉस लगा के शॉर्ट करना है। अगर मार्केट इसी रेंज में घूमती रहती है तो केवल प्रीमियम मीटिंग होगी। एज अ ऑप्शन बायर हमारे पास कोई ट्रेड बनेगा ही नहीं। हमारे को 17,400 और 17,800 से 850 के इस लेवल पे ध्यान रखना है। ऊपर मिलेगा तो हमें शॉर्ट करना है, नीचे मिलेगा तो हमें बाय डिप्स करने की कोशिश करनी है। और ये भी हो सकता है कि 50 एक पॉइंट का नीचे का कोई एसएल खा के फिर से मार्केट ऊपर आके निकल जाए, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। 350 नीचे का लेवल और ऊपर का लेवल 850, इसके बीच में कल nifty को घूमना चाहिए। जहाँ पे भी nifty मिले, अगर गैप अप ओपनिंग होती है और आठ सौ, सात सौ सत्तर से आठ सौ, आठ सौ पचास के आसपास nifty चला जाता है तो हम वहाँ पे शॉर्ट करेंगे, स्टॉप लॉस 850 के ऊपर का लगाएंगे। अगर कोई गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है तो हम 17,350 से 400 की रेंज में, में बाय करने की कोशिश करेंगे और उसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे। फ्रेंड्स, आने को nifty 17,200 के प्लस के आसपास भी आ सकता है।
इसलिए स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट रखिएगा। अगर आपको लगे कि 350 के आसपास आपने बाइंग करी है और nifty वहाँ से स्लिप कर रहा है तो ज़्यादा वेट मत कीजिएगा कि 250 का लेवल बताया जी 250 से तो घूम ही जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि मार्केट बिल्कुल डे लो पे क्लोज हो जाती है और हमें ट्रेड केवल इंट्राडे के लिए लेना है, क्योंकि एज अ ऑप्शन बायर हमारे पास अभी अपॉर्चुनिटी नहीं है, प्रीमियम बहुत हाई है, हमें पता है budget बिल्कुल सामने खड़ा है, प्रीमियम एकदम से लूज़ हो जाएंगे। अगर हमने पोजीशन कैरी करी तो हमें मिलना कुछ नहीं है। तो किसी भी तरीके का होप ट्रेड मत लीजिएगा, मार्केट को समझिएगा और जिस तरीके के लेवल आपको मिले, नीचे की तरफ अगर आपको सपोर्ट पे मार्केट मिलता है तो वहाँ छोटे से स्टॉप लॉस के साथ लॉन्ग कीजिए, ऊपर मिलता है तो छोटे से स्टॉप लॉस के साथ शॉर्ट कीजिए। अभी मार्केट ने कोई डायरेक्शनल मूव नहीं बनाया है तो हमें ट्रेडिंग करनी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you very much for giving love to my video on my YouTube channel. Thank you and subscribe my YouTube channel please. Thank you friends.